मेरे परिवार जनो राजस्थान की जनता का संदेश कॉंग्रेस के नेताओं तक भी पहुंच चुका है यहां मुख्यमंत्री गहलोजी को भी पता है कि कॉंग्रेस सरकार की विदाई का काउंट डाउन शुरू हो चुका है और आपने सुना होगा इसका मेरे पास सबूत है दिल्ली में बैटे हुए कुछ लोगों को भले भरोसा नहों कि गहलोजी जा रहे हैं लेकिन गहलोजी को खुद को भरोसा है को जा रहे हैं और इसलिए गहलोजी ने भी एक प्रकार से भाजपा को बदाई दे दी है आप देखिए कॉंग्रेस के मुख्य मंतरी आजकल क्या बोल रहे हैं वो अब आगर कर रहे हैं कि भाजपा सरकार बनने के बाद उनकी योजनाओं को बंद ना किया जाए तो पहले तो गहलोजी आपने पराज़े स्विकार कर लिया हमारी सरकार बनेगी ये बात को सारवजे निक कह दिया मैं आपका आभार व्यक्त करता है और आपने जब इतना इमानदार से कह दिया है तो मोदी तो आपसे अनेक गुनाई मानदार है मैं राजस्तान की जनता को विश्वाद दुलाता हूँ कि भले गहलोजी की सरकार ने योजनाओं चालू की होगी लेकिन जनहित की किसी योजना को भाजपा सरकार बनने के बाद उसको रोकेगी नहीं उसको अच्छा करने का बहतर बनाने का प्रयास करेगी और यह मोदी की गारंटी है मोदी की गारंटी मतलाब हार गारंटी के पुरा होने की गारंटी लेकिन राजस्तान के भाई और बहनों मैं एक और बात की गारंटी देना चाहता हूँ जिन जिन ने यहां ब्रस्टा चार किया है योजनाए तो हम चलाए रखेंगे सुधार भी करेंगे लेकिन जिन जिन लोगों ने ब्रस्टा चार किया है गरीबों के पैसे लूटे है उनके खिलाब तो कारवाई जरूर होगी ये भी मोदी की गारंटी है ये लोग मोदी को चाहे जितना गाली देते रहे चाहे जितना उसकी कब्र खोधने के सपने देखते रहे करप्शन पर कठोर कारवाई जारी रहेगी कॉंग्रेस सरकार का तो हाल ये है कॉंग्रेस सरकार का तो हाल ये है आपनों घोडो छाया में बांधनों दूजां को फरबा दियो यानि जनता के पैसों से अपनी तिजोरी भरो और जनता को बेहाल छोड़ दो राजस्तान के युवाओं के साथ जो दोखा किया गया है भाजपा उसकी तह तक भी जाएगी यहां के पेपर लिप माफिया को पेपर लिप माफिया ख़दान माफिया सुनते थे हम पेपर लिप माफिया पाताल में भी जाकर उसका हिसाब किया जाएगा मैं आपको भरोसा देता हूँ नव जवानों के बविश्य के साथ जिसने खिलवार किया है ऐसे पेपर लिप माफिया को छोड़ा नहीं जाएगा उन्हें कडी सी कडी सजाद दिलाई जाएगी